अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. चलिए तो शुरुआत करते हैं। आज हम बनाने जा रहे हैं आम का मुरब्बा, जो कि बहुत ही टेस्टी बनता है। आइए तो इसे बनाना शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पर एक खुला बर्तन ले लिया है। मैंने यहाँ पर अठारह आम ले लिए हैं, दो डज़न के करीब। और अगर इन आमों का वज़न किया जाए तो करीब छः से सात किलो है। काफ़ी बड़े साइज़ के ये आम थे। हमें इन आमों को अच्छी तरह से धोकर इसके छिलके इस तरह से निकाल देने हैं। मैं जो आम इस्तेमाल कर रही हूँ वो पूरी तरह से पका हुआ है। अक्सर मुरब्बा बनाने के लिए थोड़ा कच्चा पक्का आम इस्तेमाल किया जाता है, जिसमें हल्की सी खटास होती है। तो मैंने यहाँ पर उस तरीके का आम नहीं लिया है, मैंने पूरा पका हुआ आम लिया है और इसका मैं मुरब्बा बना रही हूँ। अब हम इस आम को इस तरह से स्लाइसेस में काट लेंगे और सामने जो हमने बर्तन रखा है इसमें डाल देंगे। ये देखिए, हमने आम की स्लाइसेस निकाल ली है और अब हम इसकी गुठलियों को साइड कर कर रख देंगे। इसी तरह से हम सारे आम की स्लाइसेस निकाल लेंगे। और ये देखिए, हमने आम की सारी स्लाइसेस निकाल ली है और अब मैं यहाँ पर गुठलियों पे बचा हुआ जो आम है वो इस तरह से निकाल रही हूँ और सारी गुठलियों को हम इसी तरह से साफ़ कर लेंगे। और ये देखिए, हमने यहाँ पर सारे आम की गुठलियों का रस या पल्प कह लीजिए, इसे हमने निकाल लिया है। और अब हम इसमें डालेंगे आधा किलो शक्कर। अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। हमें इसे हल्के हाथों से ही मिक्स करना है, नहीं तो स्लाइसेस टूट जाएंगी। तो ये देखिए, शक्कर बिल्कुल ही अच्छी तरह से मिक्स हो चुकी है और अब हम इसे आधे घंटे के लिए ढक कर रख देंगे। देखिए, आधा घंटा हो चुका है। अब हम इसे गैस पर पकने के लिए रख देंगे। हमें इसमें हल्के हाथों से चम्मच चलाना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि शक्कर पिघलना शुरू हो चुकी है। अब हमें इसे एक जोश आने तक इसी तरह से पकाना है।
ये देखिए, इसमें जोश आना शुरू हो चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे दालचीनी। दालचीनी का इतना टुकड़ा आपको पाँच से छः लेना है और उसके बारीक टुकड़े कर देने हैं इस तरह से। और आठ से दस इलायची लेनी है और इसमें डाल देना है। अब हम डालेंगे हाफ़ टी स्पून नमक। नमक डालने के बाद हमें इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और इसे दो से तीन जोश अच्छी तरह से ले लेना है। दरमियान में हमें हल्के हाथों से चम्मच चलाते रहना है ताकि नीचे स्लाइसेस लगे ना। ये देखिए, इसमें तीसरा जोश आ चुका है और ये अच्छी तरह से पक चुका है। अब हम गैस बंद कर लेंगे और इसे अच्छी तरह से ठंडा होने देंगे। देखिए तो तैयार है हमारा आम का मुरब्बा। आप इसे एक साल तक फ्रिज में स्टोर कर कर रख सकते हैं। और ये जो रेसिपी है, ये मेरी सासू माँ ने मुझे बनानी सिखाई है तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए। और वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस करें। इंशाल्लाह मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।